इस भाग दौड़ वाली ज़िंदगी से थक हार कर मैं चल पड़ा ज़िंदगी का सुकून खोजने। पहाड़, झरने, झील, जंगल, जानवरों के बीच एडवेंचर करने और खुद को खुद में ढूंढने। मैं पहुंच गया झरनों के शहर रांची में।
तो गाइज़ फर्स्ट डे हम लोग कुछ खास कर नहीं पाए क्योंकि बारिश जो है वो बहुत ज़्यादा हो रही थी और कहीं जा नहीं सके बारिश के कारण, कपड़े जो काफ़ी गीले थे। फिलहाल अभी रात के बज रहे हैं साढ़े नौ और अब मैं जा रहा हूँ रेस्ट करने के लिए। तो मिलते हैं कल एक नए डेस्टिनेशन पर।
अर्ली मॉर्निंग होटल के बाहर का व्यू देखा और रेडी होकर जैसे ही खाने बैठा वैसे ही एक कॉल आया।
हेलो,
हेलो,
हाँ
हाँ विवेक भैया, बस दस मिनट में पहुंच रहे हैं, ठीक है, रास्ते में है।
अच्छा अच्छा ठीक है। अब आ चुकी है हमारी सवारी और अब हम लोग जा रहे हैं नीचे। तो फिलहाल आज का दिन तो अच्छा है, हल्की हल्की धूप जैसी लग रही है। गाड़ी आ गई तो अभी चलते हैं हम लोग इस बाइक से सारे टूरिस्ट प्लेस को कवर करने। यहाँ से सबसे पहले हम लोग जाने वाले हैं टैगोर हिल, उसके बाद हम लोग जाएंगे रॉक गार्डन। और भी बहुत सारे पहाड़ हैं लेकिन सबसे ज़्यादा फेमस यहाँ पे फिलहाल तो टैगोर हिल ही है।
आखिर मैं बाइक से ही ट्रैवलिंग करने के बारे में क्यों सोचा, इसके बहुत सारे रीज़न हैं। पहला कि मैं सोलो ट्रैवलर हूँ, दूसरा कि बाइक से नज़ारे बहुत खूबसूरत मिलते हैं, और तीसरा कार या ऑटो रेंट से कम प्राइस में आप बाइक से एक्सप्लोर कर सकते हैं, जो कि दस से बारह रुपया पर किलोमीटर के हिसाब से आपसे चार्ज लेते हैं। टैगोर हिल जाने से पहले ये जानना ज़रूरी है कि हमारा ये सफ़र स्टार्ट कहाँ से हुआ। हमारा ये सफ़र स्टार्ट होता है पटना से।
मैं हूँ अभी पटना रेलवे स्टेशन के पास और हम लोग आज जाने वाले हैं रांची। तो रांची में किस किस जगह जाएंगे, कहाँ रुकेंगे और क्या टूर प्लान होगा, तो सारा कुछ आपको इस इंफॉर्मेशन इस वीडियो में मिलने वाला है। हम लोग प्लेटफॉर्म पे हैं और ट्रेन जो है वो आकर लगी हुई है, पटना रांची जनशताब्दी एक्सप्रेस जो कि ये है, और ये पटना से छः दस में खुलकर रांची एक बजकर पचपन मिनट में पहुंचा देती है।
रांची जंक्शन पहुंच चुके हैं और यहाँ से हम लोग जाएंगे होटल की तरफ अपने। और सबसे पहले यहाँ कुछ खाना पीना खा लेते हैं। यहीं पे आसपास में आपको खाने का काफ़ी अच्छा ऑप्शन मिल जाता है, कॉमसम फूड प्लाजा। तो यहाँ पे आप आकर खाना एंजॉय कर सकते हैं।
खाना खाने के बाद मुझे जाना था अपने होटल सोहराई इन, जो कि रांची जंक्शन से सात पॉइंट छह किलोमीटर के डिस्टेंस पर था।
मैंने पहले से ही होटल बुक कर रखा है। अब यहाँ से रैपिडो कर रहे हैं, रैपिडो बाइक, जो कि लगभग डेढ़ सौ रुपया ले रहा है और डेढ़ सौ रुपया में हमें होटल सोहराई इन बरियातू रोड में पहुंचा देगा। यहाँ से आप रैपिडो वगैरह, ऑटो वगैरह सब कुछ कर सकते हैं। आपको सारी चीज़ें की सुविधा जो है यहाँ से आपको मिल जाती है। तो जी हाँ, ये है टैगोर हिल पार्क रांची और ये है मेन गेट अंदर जाने के लिए। जैसे ही इन करते हैं तो कुछ किसी तरह का कोई एंट्री फी नहीं है, डायरेक्ट सीढ़ियाँ हैं बनी हुई और सीढ़ियों के ही रास्ते आपको ऊपर तक जाना है।
लिटरली बताऊं तो ये जगह देखने के मेरा बहुत ज़्यादा मन था और रांची का टैगोर हिल मेरे बकेट लिस्ट में बहुत पहले से ही शामिल था।
सीढ़ियाँ जो है वो टूटी फूटी हुई है, तो इसे माइंड नहीं कीजिएगा, ये बन रही है फ़िलहाल। कंस्ट्रक्शन का जो काम है वो लगा हुआ है। I hope इसे बना दिया जाए अच्छे से, क्योंकि टूरिस्ट जो है वो बहुत ज़्यादा आते हैं घूमने के लिए। अभी ठीक है, अभी जितना थकना है थक लेते हैं, लेकिन ऊपर जाने के बाद जो व्यू मिलेगा वो आपके सारे थकानों को दूर कर देगा। बिल्कुल टॉप पे पहुंच चुके हैं और ऊपर से भाई साहब आप नज़ारा देख सकते हो, पूरा सिटी का एक व्यू मिल जाता है आपको।
जैसा कि मैंने कहा, टॉप पर जाने के बाद सारी थकान दूर हो जाएगी, बिल्कुल वैसा ही हुआ। इतने खूबसूरत नज़ारे देखने के बाद मेरी तो सारी थकान ही ख़त्म हो गई।
अब मैं आपको बताता रहा हूँ, अगर आप टैगोर हिल नहीं आ रहे हो रांची आने के बाद तो आप बहुत पछताओगे। स्पेशली जो नज़ारे मिल रहे हैं सामने, नज़ारे काफ़ी अच्छे मिलेंगे आपको ऊपर से। तो अब हम लोग यहाँ से निकलेंगे अपने दूसरे टूरिस्ट प्लेस की ओर, जो है रॉक गार्डन। अब हम लोग यहाँ से निकल रहे हैं। भाई साहब टैगोर हिल को तो लोग अपने प्यार की निशानी बना दिए, मतलब जगह जगह नाम वगैरह लिख लिख कर हम लोग पूरी तरह से गंदा कर रखे हैं।
मतलब जब तक नाम लिखा नहीं जाए ना मॉन्यूमेंट्स पे, तब तक प्यार जो है वो अमर नहीं होता है। यहाँ पे आपको जगह जगह पे सिटिंग एरिया मिलेगा, बेंच वगैरह। आप अगर थक गए चढ़ते चढ़ते तो रेस्ट कर सकते हो थोड़ा देर बैठकर। और टैगोर हिल है, इसका मतलब ये नहीं कि ये रविंद्रनाथ टैगोर के नाम पर है। आप जान लीजिए कि ये जो है इनका नाम है ज्योतिंद्र नाथ टैगोर, इनके नाम पर ही ये टैगोर हिल, इस हिल का नाम टैगोर हिल रखा गया है। यहाँ पे कुछ जानकारियाँ हैं, अगर आप जानकारी पढ़ना चाहते हैं तो वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं। और अब हम लोग यहाँ से निकल चुके हैं और जा रहे हैं रॉक गार्डन की तरफ। तो हर एक जगह का ट्रांसपोर्ट का जो मीडियम है वो बिल्कुल डिफरेंट है। आपको देख लो कि आप किस चीज़ में सूटेबल हो। अगर आप सोलो ट्रैवलर हो तो आप बाइक से जा सकते हो। अगर आप एक से दो आदमी अगर कपल आ रहे हो तो आप एक ऑटो हायर कर सकते हो। अदरवाइज अगर आप फैमिली के साथ आ रहे हो, फ्रेंड्स के साथ आ रहे हो तो आप एक कैब कर सकते हो, मतलब एक टैक्सी बुक कर सकते हो। मैं सोलो हूँ और यहाँ पे मैंने ये बाइक ही यूज़ किया, ज़्यादा प्रेफर किया कि बाइक से हम कहीं कहीं जा सकते हैं। तो वो आपको थोड़ा सस्ता ही पड़ता है एक टैक्सी एक ऑटो बुक करने के मुकाबले में। और बाकी तो डिपेंड करता है आप पे कि आप किस तरह से घूमना पसंद करते हो। तो ये है एंट्रेंस इस रॉक गार्डन का। चारों तरफ आपको रॉक्स के जो पहाड़ हैं छोटे छोटे वो देखने को मिलते हैं। यहाँ पे आपको पार्किंग चार्ज देना होता है। अगर आप बाइक से आ रहे हैं तो बाइक के लिए आपको दस रुपया देना होता है। और अगर आप पर्सनल कार से आ रहे हैं या फिर ऑटो से आ रहे हैं तो यहाँ है ये पार्किंग एरिया और उसके लिए आपको ट्वेंटी रुपीज़ पे करना होता है। और यहाँ से हम लोग अब जाने वाले हैं अंदर टिकट लेने के लिए। तो टिकट घर आपको सामने देखिएगा, बिल्कुल साइड में है। यहाँ पे है ये टिकट काउंटर। ये तीस रुपया पर व्यक्ति के हिसाब से आपको लगता है। सुबह नौ बजे से लेकर शाम सात बजे तक ये खुला रहता है। और अगर आपके साथ कैमरा आ रहा है, आप अपने साथ कैमरा ला रहे हैं तो कैमरा के लिए अलग से आपको चार्ज देना होता है। अब ये है टिकट, हम दो लोग आए हैं तो साठ रुपया लगा है और पर पर्सन के हिसाब से तीस रुपया लगता है। अंदर जैसे इन करते हैं आपको ये कैफेटेरिया मिल जाता है, यहाँ पे आप अपना खाना वगैरह एंजॉय कर सकते हैं। और यहाँ से गजब, मतलब जगह हो तो ऐसा रॉक्स, एक तरफ रॉक गार्डन आपको मिलता है, एक तरफ आपको एक छोटा सा झील देखने को मिलता है। यहाँ पे आपको ये छोटा छोटा पहाड़ देखने को मिलता है इस तरह से। और ये देखिए नीचे है एक छोटा सा झील
बोर्डिंग भी करता है।
और वहाँ पे आपको दिख रहा होगा उस साइड में, तो वहाँ पे आप बोटिंग कर सकते हो नीचे की तरफ जाओगे तो।
तो यहाँ पे आपको कुछ सिटिंग एरिया देखने को मिलता है, यहाँ पे आप बैठ कर रिलैक्स कर सकते हो। छोटा सा सस्पेंशन ब्रिज, तो ये एक छोटा सा सस्पेंशन ब्रिज मिल जाता है जो भाई चलने पे हिल भी रहा है, देख रहे हो आप गजब। और नीचे की तरफ अगर जाते हैं तो इधर भी कुछ रॉक्स वगैरह आपको मिलेंगे। जितना भी ये जगह है बनाया हुआ, ये रॉक पे ही बनाया गया है। थोड़ा सा स्लिपरी है भाई। यहाँ से I think पानी आता था। और ये सामने देखिए एक पत्थर बना हुआ है, उस पर कुछ आकृतियाँ बना दी गई है जो काफ़ी देखने में खूबसूरत लग रहा है, एक लाइक क्रोकोडाइल। ये है यहाँ पे कुछ सिटिंग एरिया यहाँ पे भी बना हुआ है। ये काफ़ी बड़ा सा शेड लगा हुआ ऊपर, और नीचे में आप बैठ सकते हो। ये है बैक साइड, यहाँ पे एक बड़ा सा स्टैचू दिखेगा एक आदमी का जो डमरू बजा रहा है। <laughs> मतलब घूमने के लिए बहुत कुछ है, पहाड़ है, झरना है और झील है। एक जगह है यहाँ पे एक ऊपर चढ़ने के लिए, I hope वहाँ से भी अच्छा सा सीन दिख जाए। यस जी हाँ, तो ये भी एक स्पॉट है सेल्फी क्लिक करने के लिए और यहाँ से अच्छे नज़ारे देख सकते हैं। थोड़ा सा हाइट पर एक जगह बना हुआ है, यहाँ से आपको एक अच्छा सा व्यू मिल जाता है सामने झील का और एक सिटी व्यू। तो गाइस ये था कुछ रॉक गार्डन। तो अब हम लोग यहाँ से निकल चुके हैं और अब सबसे पहले जाएंगे होटल जहाँ पे मैं अभी रुका हुआ हूँ, वहाँ से ही चेक करूँगा चेकआउट, और फिर दूसरे होटल में जाऊँगा, वहाँ पे चेक इन करूँगा, उसके बाद फिर निकलूँगा बाहर घूमने के लिए, क्योंकि होटल्स की जानकारी भी देना तो ज़रूरी है आप लोगों के लिए। चलिए पहले चलते हैं होटल चेक इन करते हैं।